बच्चों, आज हम क्या करेंगे? Unit four our universe chapter ten shadow और इक्लिप्सेस इसको पढ़ेंगे। ओके देखो for you to seeing thing around you require light बच्चों, हमको जो भी देखने के लिए क्या चाहिए? लाइट चाहिए। है कि नहीं? जैसे हम अंधेरे में हों तो कुछ अंधेरे में कुछ दिखाई नहीं देगा तो देखने के लिए क्या चाहिए? लाइट। तो हम लाइट के वजह से हम देख पाते हैं। जो भी देखते हैं वो किसके वजह से देख पाते हैं? लाइट के वजह से। तो sun light of the day और the moon light of the night. बच्चों, जो सन लाइट आता है दिन में आता है, तो सन लाइट के वजह से हम आराम से देख पाते हैं, है कि नहीं? किसी भी ऑब्जेक्ट को, किसी भी प्रोडक्ट को, किसी को भी हम दिन में सन लाइट के वजह से देख पाते हैं। ओके, और रात में क्या होता है? मून लाइट, रात में मून लाइट के वजह से भी देख पाते हैं। उतना ही ज़्यादा लाइट नहीं होता मून लाइट, मून का light. Beside giving light the sun also give us warm. बच्चों, सन लाइट के साथ क्या जाता है? गर्मी। ओके, सन से तो लाइट मिलता है, उसके साथ गर्मी भी मिलता है, समझे? देखो, object that give out light are called luminous object. बच्चों, जिस ऑब्जेक्ट से हमें लाइट मिलता है उसको क्या कहते हैं? लुमिनस ऑब्जेक्ट। ये याद रखना कि जो कोई भी ऑब्जेक्ट से हमें लाइट मिलता है उसको कहते हैं लुमिनस ऑब्जेक्ट। जैसे बल्ब, कैंडल, इससे हमको लाइट मिलता है कि नहीं? बल्ब को जलाने से लाइट मिलता है, कैंडल कैंडल को जलाने से लाइट मिलता है। तो ये क्या है? ये है लुमिनस ऑब्जेक्ट। जिस ऑब्जेक्ट से हमें लाइट मिलता है उसको कहते हैं luminous object. The sun, a bulb, torch, candle and firefly are example of luminous object. तो बच्चों देखो, लुमिनस ऑब्जेक्ट का एग्जाम्पल है क्या क्या है? सन है, सन से हमें लाइट मिलता है तो सन एक लुमिनस लुमिनस ऑब्जेक्ट है। बल्ब, टॉर्च, कैंडल, इससे हमको लाइट लाइट मिलता है, तो ये सब एक लुमिनस ऑब्जेक्ट है। ये सब है लुमिनस ऑब्जेक्ट का एग्जाम्पल। तो लुमिनस ऑब्जेक्ट क्या होता है बच्चों? जिस ऑब्जेक्ट से हमें लाइट मिलता है उसको कहते हैं लुमिनस ऑब्जेक्ट, है कि नहीं? Object that do not give out their own light are called non luminous object. जो ऑब्जेक्ट का ऑन लाइट नहीं, ऑन लाइट नहीं होता उसको नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं कहते हैं। ओके, जिस ऑब्जेक्ट का लाइट नहीं होता है उसको नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं। यह याद रखना, जो लाइट हमें, जो ऑब्जेक्ट हमें लाइट देता है उसको कहते हैं लुमिनस ऑब्जेक्ट, और जो ऑब्जेक्ट का लाइट नहीं होता है वो लाइट नहीं देता उसको कहते हैं नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट। जैसे टेबल, ये तो लाइट नहीं देता, स्टोव, पेपर, ट्री, इससे तो लाइट नहीं मिलता हमें, हाँ कि नहीं, इससे तो लाइट नहीं मिलेगा। ये सब है नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट। जिससे लाइट मिलता है वो, वो होता है लुमिनस ऑब्जेक्ट, और जिससे लाइट नहीं मिलता उसको कहते हैं नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट। बच्चों नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट बहुत सारा है, है कि नहीं। वुड, बुक, ये किसी से भी क्या होता है, लाइट नहीं मिलता, तो लाइट नहीं मिलने से वो नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट होगा, है कि नहीं। जैसे हम बल्ब से, कैंडल से, सन से हमें लाइट मिलता है, टॉर्च, इससे हमको लाइट मिलता है, कुछ ना कुछ लाइट मिलता है, देख पाते हैं, उसको कहेंगे लुमिनस ऑब्जेक्ट। लेकिन जो टेबल चेयर होता है उससे तो लाइट नहीं मिलता, इसलिए उसको लुमिनस ऑब्जेक्ट नहीं होगा, तो क्या होगा, नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट। ओके, उससे लाइट नहीं मिलता इसलिए वो नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट है।